मर्यादा पुर्षत्तम भगवान श्री राम के नाम पर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता कि उनके नाम पर कोई घोटाला और ध्रस्टाचार करने की हिम्मत करेगा लेकिन जो कागजात मैं आपके सामने दिखाने जा रहा हूँ वो कागजात चिला चिला कर कह रहे हैं कि राम जनम भूमी ट्रस्ट के नाम पर करोणों रूपए चंपत राम जी ने चंपत कर दिया उनका नाम चंपत राय नहीं नटवर लाल होना चाहिए करोणों रूपए राम जनम भूमी ट्रस्ट के नाम पर घोटाला और भ्रस्तचार करने का काम किया मरियादा पुरशुत्तम भगवान स्री राम जिनके परती करोणों लोगं की आस्ता है जिनके परती इस देश के करोणों χंदूओं की आस्ता है जिनके नाम पर एक गरीब किसान से लेके कर्मचारी हो या फैक्टरी में काम करने वाला मज़दूर हो सब ने प्रभुस्री राम का मंदिर बनाने के लिए चंदा दिया लेकिन उन्हें पता नहीं था कि जो ट्रस्ट जिसके नाम पर वो चंदा दे रहे हैं जिस ट्रस्ट में वो चंदा दिया जा रहा है उसमें भी घोटाला और भरस्टाचार कर लिया जाएगा और ये घोटाला कैसे हुआ मैं आपको बताना चाहता हूँ एक-एक करके बताना चाहता हूँ ये आयोध्या में एक जमीन है जो गाटा संख्या 243, 244, 246 ये गाटा संख्या की जमीन जिसकी मालियत 5 करोण 80 लाक रुपए है जिसको दो करोण रुपए में कुसुम पाठक और हरीस पाठक जी से दो लोगों ने खरीदा जिनका नाम था सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी रवी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी ने हरीस पाठक और कुसम पाठक से दो करोण की जमीन खरीडी गाठा संख्या दो सो तिरालिस दो सो चवालिस दो दो सो च्वालिस और इस जमीन खरीद में जो जो सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी ने खरीदी इसमें दो गवाह बने एक अनिल मिस्रा जो राम जनम भूमी के ट्रस्ट के सदस्य हैं और दूसरे हरी रिषी केस उपाध्या है रिषी केस उपाध्या है जो आयोध्या के मेयर हैं ये दो लोग इसमें गवाह बनते हैं और ये जमीन जो खरीदी गई वो खरीदी गई साथ बच के दस मिनट पर पांच करौन असी लाग की मालियत की जमीन सामको साथ बच के दस मिनट पर दो करौन रुपए में कुसुम पाथक और हरीस पाथक के द्वारा बेची गई सुल्टान अंसारी और रवी मोहंतिवारी ने उसको खरीदा और ट्रस्ट के मेंबर अनिल मिस्रा उसके गवाब बने आयोध्या के मेर रिसी के सुपाध्या उसके गवाब बने पांच मिनट बाद क्या करिश्मा होता है ठीक पांच मिनट बाद ठीक पांच मिनट बाद ये जो दो करोण में जमीन खरीदी गई जिसकी मालियत पांच करोण 80 लाख है वो जमीन राम जनम भूमी ट्रस्ट ने चंपत राजी ने साड़े अठारा करोण रुपए की खरीद ली और साड़े अठारा करोण में सत्रा करोण रुपए आटी जीएस कर दिया रभी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी से खरीदा साड़े अठारा करोण में खरीदा दो करोण की जमीन लगभक साड़े पांच लाख रुपए प्रतिस सेकंड जमीन का दाम बढ़ गया और हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं कोई इतनी जमीन एक सेकंड में महही नहीं नहीं होगी लेकिन राम जनंब्हूमी प्रबुसरी राम के नाम पर बने ट्रस्ट में एक सेकंड में साड़े पांच लाक रुपए महही करके जमीन खरीदी गई साड़े अठारा करो रुपए में साड़े अठारा करो रुपए में और सत्रा करो रुपए आनिल मिस्टराजी बैयनामा कराने में गवाह थे जो अनिल मिस्तराजी ध्यान से सुनियेगा ट्रस्ट के मेंबर जो अनिल मिस्तराजी बैनामा कराने में गवा थे वही अनिल मिस्तराजी इस जमीन को ट्रस्ट के नाम पर खरीदने में भी गवा बन गए जो मेर महोद है, रिसी के सुपाध्याजी, जमीन, बैनामा में गवा थे, वही ट्रस्ट के नाम पे खरीदने में गवा बन गए तो मैं समझता हूँ, आज उन करोणों भक्तों को गहरी ठेस लगी होगी आज प्रभुसरी राम के नाम पर भब्य मंदिर निर्माण के नाम पर जिन लोगों ने चंदा दिया उनकी भानों को गहरी ठेस लगी होगी, कि जिस ट्रस्ट पर भरोसा करके उन्होंने करोणों रूपए का चंदा दिया प्रबुस्री राम के नाम पर वो ट्रस्ट के जिम्मदार लोग उसके पदादिकारी करोणों रूपए की हेरा फेरी कर रहे हैं करोणों रूपए का भ्रस्टचार कर रहे हैं जो जमीन दो करोण रूपए में खरीदी गई वो जमीन साथे अठारा करोंड में पाँच मिनट के बाद ही कैसे खरीद ली गई मुझे साफ तोर पर कहना है यह मनी लॉंडरिंग का मामला है यह भारी भरस्टाचार का मामला है मैं मांग करता हूँ देश के प्रधान मंत्री आधनी नरेंद्र मोदी जी से मैं मांग करता हूँ इस देश की सरकार से तत्काल एडिय और सीबियाई के जर्ये इस मामले की गहन जाच कराके जो इसमें भरस्टाचारी लोग हैं उनको पकड़ कर जेल में डालिये क्योंकि यह इस मुल्क के करोणों राम भक्तों की आस्था का प्रस्थन है करोणों उन लोगों का प्रस्थन है जिन्होंने अपनी गाड़ी कमाई का पैसा राम मंदिर के निर्माण के लिए दिया और उसमें यह भरस्टाचार और घोटाला किया गया